Theories of Origin of Towns इस शॉर्ट वीडियो के अंदर हम Gordon Child, Henry Pyrene और Lewis Mumford की थियोरी की important points देखेंगे सबसे पहले बात करते हैं Gordon Child के बारे में Gordon Child ने अपनी थियोरी में एक archaeological perspective दिया है इनकी थियोरी का नाम है The Urban Revolution Gordon Child कहते हैं कि Towns का development एक urban revolution की वज़े से हुआ है यानि कि पहले हम एक hunter gatherer थे उसके बाद हम एक agricultural society बने और last में जाके हम एक industrial modern society बनते हैं फिर आते हैं Henry Pyrene Henry Pyrene ने अपनी थियोरी में एक historical perspective दिया है ये कहते हैं कि Towns का development Europeans और Arabs के वीच में जो struggle हुआ उसके वज़े से हुआ इसी concept को Indian scenario में आरेश शर्मा ने बताया इन्होंने बताया कि कैसे गुपता empire के downfall के बाद Towns का development इंडिया में हुआ अब बात करते हैं Lewis Mumford की थियोरी के बारे में Lewis Mumford की थियोरी का नाम था The Urban Implosion ये कहते हैं कि Towns का development दो change के वरे से हुआ Social change और Cultural change Social change में ये बता रहे हैं कि कैसे Towns पहले Eco-technic हुआ करते थे और बात मज़ा के Bio-technic बने और Cultural change में ये बताते हैं कि कैसे Towns पहले Eco-polis हुआ करते थे और Finally Megalopolis, Necropolis और Tiranopolis बनते हैं UGC Net Geography के online course जो आपके phone में चलेगा तो आपको एक Telegram Group के अंदर add किया जाएगा Unit 1 से Unit 10 तर सारे course वीडियो और उसके PDF इस तरह से आपको यहाँ पर मिल जाएगे अज लेट सब्सक्राइब को Geography के सारे वीडियो यह ही जगे पर आपको मिल गाए है जो के PDF देखने हैं यह पूरा PDF का फोल्डर को लिया एक एप की तरह आपको डेमो ग्लासे देखनी है और उसके बाद मुझे आप कॉंटाक कीजेगा